नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand नगर निकाय चुनाव विधानसभा से बिल पारित। विधानसभा में गुरुवार को Jharkhand नगर पालिका संशोधन विधेयक 2022 को पारित कर दिया गया है। इसके पूर्व इसे मंत्रिपरिषद की बैठक में स्वीकृति दी गई थी। विधेयक में अब मेयर और अध्यक्ष पद का आरक्षण अब रोटेशन से नहीं होगा। Ranchi में मेयर का पद एसटी के लिए रिजर्व है, लेकिन रोटेशन के आधार पर इस बार यह सीट एससी के लिए रिजर्व हो गया था। विभिन्न आदिवासी संगठनों ने इसका विरोध किया था। बाद में यह मामला टीएससी में गया, जहां इस रोटेशन का विरोध हुआ। इसके बाद ही सरकार ने रोटेशन समाप्त करने के लिए इसे मंत्रिपरिषद स्वीकृति ली थी। मुख्यमंत्री सारथी योजना का लाभ उठाए युवा। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने स्थापना दिवस के मौके पर युवाओं के हित में बड़े फैसले लेते हुए कई योजनाओं को लॉन्च किया, जिसमें मुख्यमंत्री सारथी योजना इन्हीं में से एक है। इसके तहत युवाओं को प्रखंड स्तर पर रोजगारमुखी कौशल प्रशिक्षण दिया जाएगा। मुख्यमंत्री सारथी योजना कौशल विकास मिशन द्वारा संचालित की जाएगी। अब तक राज्य में कौशल विकास सेंटर जिला मुख्यालय में ही चलते हैं। सारथी योजना के तहत प्रखंड स्तर पर भी सेंटर खोले जाएंगे। बता दें, इन सेंटरों में कारपोरेट, इलेक्ट्रीशियन, मशीन ऑपरेटर जैसे रोजगार उन्मुखन प्रशिक्षण दिए जाएंगे। वहीं गैर आवासीय प्रशिक्षण प्राप्त करने वाले युवाओं को एक हज़ार रुपये प्रति माह यात्रा भत्ता भी दिया जाएगा। प्रशिक्षण के बाद अगर रोजगार नहीं मिलता है तो उन्हें प्रोत्साहन भत्ता भी मिलेगा। रोजगार नहीं मिलने पर लड़कों को एक हज़ार रुपये और लड़कियों को पंद्रह सौ रुपये भत्ता भी दिया जाएगा। विधानसभा सत्र का पांचवा दिन भाजपा विधायकों ने सरकार को घेरा। Jharkhand विधानसभा शीतकालीन सत्र का आज पांचवा दिन है। आज भी विभिन्न समस्याओं और विषयों को लेकर विधानसभा के मुख्य द्वार पर भाजपा के विधायकों ने प्रदर्शन किया। झामुमो के विधायक व पूर्व में राज्य के स्वास्थ्य मंत्री रह चुके बैजनाथ राम ने बालूमाथ में सीएचसी के निर्माण की मांग को लेकर धरना दिया। इसी के साथ आज विधानसभा में उन तीन विधायकों को दोबारा प्रस्तुत किया गया, जिनमें राज्यपाल रमेश बैस ने त्रुटियां बताते हुए सरकार को वापस लौटा दिया था। इनमें Jharkhand वित्त विधेयक दो हज़ार इक्कीस, Jharkhand राज्य कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक 2022 तथा Jharkhand कराधान अधिनियमों की बकाया राशि का समाधान विधेयक शामिल है। रिम्स में कोविड जांच किट खत्म। रिम्स में कोविड संक्रमित मरीज मिलने के बाद चिंता बढ़ गई है। वहीं कोविड जांच किट उपलब्ध नहीं होने से जांच भी प्रभावित है। बता दें, रिम्स समेत सदर अस्पताल में कोविड के जांच किट उपलब्ध नहीं है। Civil surgeon doctor Vinod Kumar बताते हैं कि विभाग को किट उपलब्ध कराने को लिखा गया है, लेकिन अब तक नहीं मिली है। ऐसे में जांच प्रभावित हो रही है। रिम्स में मिले मरीज को ट्रामा सेंटर के आइसोलेशन वार्ड में भर्ती कराया गया है। वहीं नए वेरिएंट बी एफ सात की जांच के लिए जीनोम सीक्वेंसिंग की जानी है, लेकिन अब इस जांच के लिए ही परेशानी बढ़ गई है। जांच छियानवे सैंपल के साथ हो सकती है, जबकि अभी रिम्स के पास पॉजिटिव सैंपल एक ही है। ऐसे में रिम्स के पास पाँच करोड़ की जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन होने के बाद भी जांच करना असंभव है।
रूबिका हत्याकांड पर भड़का पहाड़िया समाज, फांसी देने की मांग। Jharkhand के साहेबगंज में पहाड़िया समाज की युवती रूबिका के साथ हुई दिल दहला देने वाली घटना को लेकर पूरा देश भर में उबाल रहा। इसी क्रम में उसके हत्यारों को फांसी की सजा देने की मांग को लेकर शुक्रवार को बोरियो में रूबिका पहाड़ीन न्याय यात्रा निकाली गई। यह बोरियो दामिन डाक बांग्ला से बेलटोला मेन रोड थाना रोड होते हुए ब्लॉक परिसर तक गई। वहां अधिकारियों को ज्ञापन भी सौंपा गया। अखिल भारतीय आदिम जनजाति विकास समिति Jharkhand के तत्वाधान में हिल असेंबली पहाड़िया महासभा द्वारा निकाली जा रही इस रैली में लोगों से परंपरागत हथियारों के साथ शामिल होने का निर्देश दिया गया। इस वजह से बोरियो, दबिया, मसे, कुल्हाटी, भाला इत्यादि लेकर रैली में पहुंचे। शिल्पी नेहा का आरोप, फोन कर अधिकारी सवाल नहीं पूछने का बनाते हैं दबाव। कांग्रेस की विधायक शिल्पी नेहा तिर्की ने सदन के अंदर कहा है कि उन्हें सवाल पूछने से साजिश के तहत रोका जा रहा है। विधायक ने कहा है कि उन्होंने दो आंतरिक प्रश्न डाले थे, लेकिन वह सदन में सवाल जवाब करने का मौका नहीं मिल पाया। उन्होंने कहा है कि जो सवाल पूछे थे उससे एक अधिकारी की पोल खुलने वाली थी, वह अधिकारी मुझसे संपर्क करने की कोशिश कर रहा था। शिल्पी नेहा ने कहा है कि स्थिति इतनी भयावह है कि सदन से जिस संबंधित अधिकारी के बारे में सवाल पूछती हूँ, वो अधिकारी फोन कर संपर्क करने लगते हैं और सवाल नहीं पूछे जाने को कहते हैं। देवघर एम्स में बाहरी अधिकारी और कर्मचारी कमेटी करे जांच। विधायक प्रदीप यादव ने शून्यकाल में देवघर एम्स में गैर झारखंडियों की बहाली का मामला उठाया। उन्होंने कहा है कि एम्स में डॉक्टर, कर्मचारी, अधिकारी से लेकर मजदूर तक बाहरी हैं। एम्स डायरेक्टर लगातार बाहरियों को भर्ती कर रहे हैं, इससे वहां के लोगों में काफ़ी आक्रोश है। उन्होंने सरकार से मांग की है कि उपायुक्त और श्रमायुक्त एम्स के कर्मियों की सूची प्राप्त करके कार्रवाई करे। उन्होंने स्पीकर से इस मामले की निगरानी के लिए एक विशेष कमेटी भी बनाने की मांग की है। 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति पर चर्चा की मांग। सदन में 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति को लेकर भाजपा विधायकों ने हंगामा शुरू कर दिया। हंगामा करते हुए भाजपा के विधायक बेल में आ गए। वे इस मुद्दे पर संसदीय कार्य मंत्री से सवाल करना चाह रहे हैं। इस पर स्पीकर ने कहा है कि आसन की मजबूती को विपक्ष समझे, आसन पर अनावश्यक रूप से दबाव न बनाए। गौरतलब है कि इक्कीस दिसंबर को भाजपा के विधायक अमित मंडल ने सदन में सवाल किया था कि राज्य के विधि विभाग ने उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति को सौ फीसदी विधि सम्मत नहीं बताया था। इस पर स्पीकर ने सरकार को इससे संबंधित जवाब देने को कहा था। इसी को लेकर भाजपा आज सरकार से इस मुद्दे को लेकर जवाब मांग रही है और सदन में इस पर चर्चा करना चाह रही है। मास्क लगाकर पहुंचे बीजेपी विधायक, सरकार पर जमकर बरसे। शीतकालीन सत्र के अंतिम दिन शुक्रवार को सदन की कार्रवाई में हिस्सा लेने पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी पहुंचे। सदन में पहुंचने से पहले ही बाबूलाल मरांडी ने राज्य सरकार पर हमला बोलते हुए कहा है कि राज्य में विकास कार्य पूरी तरह से ठप पड़ा है। विकास हो रहा है तो एक परिवार का विकास हो रहा है। शीतकालीन सत्र के पांचवें और अंतिम दिन Jharkhand विधानसभा पहुंचे बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि राज्य में विकास पूरी तरह से ठप है।
इसके बावजूद राज्य की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है। उन्होंने कहा है कि इसी वजह से सत्तारूढ़ दल के विधायक भी अब सरकार से नाराज चल रहे हैं और धरना पर बैठ रहे हैं। वहीं विपक्ष जब सरकार के कामकाज पर सवाल उठाती है तो राजनीति करने का आरोप लगा जाता है, लेकिन हकीकत यह है कि कानून व्यवस्था से लेकर राज्य सरकार की सारी योजनाएं पूरी तरह से ठप है, जिसका खामियाजा राज्य की जनता भुगत रही है। घने कोहरे के बीच कई ट्रेन को रद्द किया गया। कोहरे को देखते हुए रेलवे ने कई ट्रेनों के रूट को बदला है तो वहीं कई ट्रेनों को रद्द कर दिया है। कई ट्रेनों की समय सारणी में भी रेलवे ने बदलाव किया है तो वहीं ऐसी आशंका है कि आने वाले समय में घने कोहरे के कारण कई ट्रेन अपने नियत समय से काफ़ी लेट चलेंगी। दिसंबर और जनवरी के अलग अलग दिनों में जसीडीह पटना होकर चलने वाली चार लंबी दूरी की ट्रेनें धनबाद गया होकर चलेंगी। इसमें Akal Takht express, Purva express, Nangal dam express और वीरांगना लक्ष्मीबाई झांसी एक्सप्रेस शामिल हैं। पूजा सिंघल अभी जेल में ही रहेंगी। मनी लॉन्ड्रिंग केस में आरोप में Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में बंद निलंबित खान सचिव पूजा सिंघल, पूजा सिंघल के पति अभिषेक झा के सीए सुमन कुमार और नौकरी से बर्खास्त जेई राम विनोद प्रसाद सिन्हा की न्यायिक हिरासत की अवधि बारह दिन तक बढ़ा दी गई। मामले में अगली सुनवाई चार जनवरी को होगी। गौरतलब है कि तीनों आरोपियों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अदालत में पेश किया गया था। बता दें कि खूंटी में हुए अठारह करोड़ रुपए के मनरेगा घोटाले की जांच ईडी कर रही है। इसी मामले में 6 मई 2022 को ईडी ने Jharkhand की तत्कालीन खान सचिव पूजा सिंघल और उनके कारोबारियों के कम से कम 25 ठिकानों पर छापेमारी भी की गई थी। शराब पीने के लिए बेटे ने पिता को टांगी से काटा। Jharkhand की राजधानी Ranchi के दसम फॉल थाने क्षेत्र अंतर्गत काजी बारू गांव में सनसनीखेज हत्याकांड की खबर सामने आई है। बता दें, शराबी बेटे ने पिता की टांगी से काटकर हत्या कर दी। हत्या की वजह हैरान करने वाली है। मिली जानकारी के मुताबिक अर्जुन मुंडा ने अपने पिता बुद्धू मुंडा की हत्या केवल इसलिए कर दी क्योंकि उन्होंने बेटे को शराब पीने के लिए पैसा नहीं दिए। घटना की सूचना मिलते ही दसम फॉल घटनास्थल पर पहुंची और शव का पंचनामा कर उसे पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया। आरोपी बेटे को गिरफ्तार कर लिया गया है। धन्यवाद।